हेलो नमस्कार साथियों, आप सबों को फिर से अपना यूट्यूब चैनल MAA ASHA E S POINT में स्वागत है। मेरे साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको इंटरमीडिएट परीक्षा 2024 का जो प्रश्न, हिंदी का जो प्रश्न है उसके सेट सी के जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सबको सॉल्व करने वाला हूं। इसी वजह से आप लोग अंत तक इस वीडियो को देखेंगे और अपने क्वेश्चन पेपर से मिलाएंगे कि आपका कितना सही हुआ है। बाकी अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। प्रथम क्वेश्चन है आपका कि तिरिच शीर्षक पाठ के रचयिता निम्न में से कौन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको उदय प्रकाश। उदय प्रकाश जी तिरिच चैप्टर लिखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोज शीर्षक पाठ के रचनाकार निम्न में से कौन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अज्ञेय जी, यानी कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिपाही की माँ शीर्षक पाठ के रचयिता निम्न में से कौन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मोहन राकेश, सी डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कड़वक शीर्षक कविता के कवि निम्न में से कौन है। तो कड़वक जो है ये लिखा है आ, मलिक मोहम्मद जायसी जी, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
हे आहे।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिनायक शीर्षक कविता के कवि निम्न में से कौन है। अधिनायक रघुवीर सहाय जी लिखे हैं, ये इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि फाइव का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गांव के गांव की घर कविता शीर्षक के अनुसार पंचायती राज में कौन खो गए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंच परमेश्वर, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गांव का घर कविता किस संग्रह से ली गई है। तो ये संशयात्मा से लिया गया है, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सेवन का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कामायनी महाकाव्य के रचनाकार निम्न में से कौन है। तो जयशंकर प्रसाद जी है, ए इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि एट का हो जाएगा आपको ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामचरितमानस महाकाव्य के रचयिता कौन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको तुलसीदास, यानी कि नौ का सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन है, देखिए इसमें जो है ना एक चैप्टर छुटा हुआ है, उसको बाद में हम सॉल्व कर देंगे, यानी कि ग्यारह से पंद्रह चौदह तक। नेक्स्ट पंद्रहवां क्वेश्चन है कि सिंहासन पर बैठा उनके तगमे कौन लगाता है, यह उक्ति की शीर्षक कविता की है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अधिनायक, अधिनायक ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन, भोजन करी नंद अचमन लिन्हा मांगत सूर जुठनिया, यह उक्ति की शीर्षक कविता की है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सूरदास के पद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लगती लपक लपकती कंठ बैरिन के नागिन सी, यह उक्ति किस शीर्षक कविता की है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको कवित, एक करेक्ट आंसर हो, होगा। सिक्सटीन सेवनटीन का एक करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जगदीश चंद्र माथुर की रचना निम्न में से कौन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ओ सदा नीरा, क्या हो जाएगा, ए करेक्ट आंसर हो जाएगा ओ सदा नीरा। एटीन का बी यानी कि अठारह का बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मलयज मलयज की रचना निम्न में से कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको हंसते हुआ हुए अकेलापन, यानी कि 19 का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जूठन शीर्षक पाठ के रचनाकार निम्न में से कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ओम प्रकाश वाल्मीकि जी जूठन लिखे, यानी कि ट्वेंटी का बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीसवां क्वेश्चन है कि परिश्रम शब्द का विलोम क्या होगा? तो विश्राम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आगामी शब्द का विलोम क्या होगा? तो आगामी होगा हो जाएगा आपको विगत, यानी कि ट्वेंटी टू का बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृष्ण शब्द का विलोम क्या होगा? ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा आपको शुक्ल, कृष्ण पल जो है कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष होता है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। ट्वेंटी फोर का करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन है इसका कमल शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सरोज, ए करेक्ट आंसर होगा, यानी कि ट्वेंटी फोर का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झंझट शब्द का पर्यायवाची क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बवाल, यानी कि ट्वेंटी फाइव का बी करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिव शिव शब्द का पर्यायवाची क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको शिव का रुद्र हो जाएगा, ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ट्वेंटी सिक्स का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाठक शब्द क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पाठक, तो पुल्लिंग ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाठक शब्द <clears throat> क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पाठक जो है ये पुल्लिंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घी शब्द क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको घी शब्द जो है यह हो जाएगा आपको, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको घी पुल्लिंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आयु शब्द क्या है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग या उभयलिंग? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको स्त्रीलिंग, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नायक शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ने जोड़ अक बराबर नायक होगा, थर्टी का बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिपाही की माँ एकांकी में बिस्नी चरपाई के पास मोढ़े पर बैठी क्या काटती है? तो सूत काटती है, यानी कि थर्टी वन का ए करेक्ट आंसर होगा, इकतीस का एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है बत्तीस कि सरैया मन ताल का जल कैसा है? तो ये अस्थिर है, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वैशाली महोत्सव का बीजारोपण निम्न में से किसने किया? तो ये हुआ जगदीश चंद्र माथुर जी ने किया था, थर्टी थ्री यानी कि तैंतीस का सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंतीस, गंडक नदी का जल तो सदियों से चंचल रहा है, यह पंक्ति निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको जगदीश चंद्र माथुर, यानी कि चौंतीस का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुन्नी पठित पाठ के आधार पर निम्न में से कौन थी? तो ये बिस्नी थी, ए करेक्ट आंसर होगा, बिस्नी की बेटी थी, यानी कि पैंतीस का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फिर भी कुछ कुछ ना कर सका छीन गया खिलौना मेरा, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता से है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि पुत्र वियोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन का कि यथार्थ के इस लेन देन का नाम ही संसार है, यह पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको नामवर सिंह, ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूबेदार बोला लहना सूबेदारनी तुमको जानती है बुलाती है जा मिल, यह कथन किस शीर्षक पाठ से है? तो ये उसने कहा था, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन के आनंद मैंने जो मैंने जो धर्म चलाया था वह पाँच सहस्त्र वर्ष तक चलने वाला था, किंतु अब केवल पाँच सौ वर्ष चलेगा, क्योंकि नारियों को मैंने भिक्षुनी होने का जो अधिकार दे दिया। यह उक्ति किस शीर्षक पाठ से है? तो यह हो जाएगा आपको अर्धनारीश्वर, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रांति करना, सीखना और प्रेम करना तीनों पृथक पृथक क्रियाएं नहीं है, यह उक्ति किस शीर्षक पाठ से है? तो देखिए ये जो है ना, ये इसका करेक्ट आंसर ए होना चाहिए, वैसे तो वैसे भी आप एक बार मिला लेंगे इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, लेकिन ए ही होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भगत सिंह निम्नलिखित में से किस प्रदेश के थे? तो ये पंजाब के थे, इकतालीस का बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वात्सल्य भाव के सर्वोपरि कवि निम्न में से कौन से है? तो वात्सल्य भाव का ये हो जाएगा आपको सूरदास जी, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जयशंकर प्रसाद किस वाद के कवि है? जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको छायावाद, 43 का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्यारे नन्हे बेटे को कविता में लोहा किसका प्रतीक है? तो ये कर्म का प्रतीक है, ट्वेंटी फोर्टी फोर का डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुत्र वियोग शीर्षक कविता कैसी रचना है? पुत्र वियोग जो है ये शोक गीत है, ए करेक्ट आंसर होगा, 45 का ए करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवित्री का खिलौना क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उसका पुत्र, क्या हो जाएगा? उसका पुत्र, ए करेक्ट आंसर होगा 46 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भागलपुर विश्वविद्यालय में उपकुलपति पद पर निम्नलिखित में से कौन यानी कि कौन रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि रामधारी सिंह दिनकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संपूर्ण क्रांति संभाषण किसने दिया है? तो ये जयप्रकाश नारायण जी ने दिया है, 48 का ए हाँ ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से गद्य कविता कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको हार जीत, ए करेक्ट आंसर होगा 49 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचासवां की अधिनायक शीर्षक कविता निम्न में से किस प्रकार की रचना है? तो ये जो है ये व्यंग कविता है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। मेरे साथियों हमने 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं, इनमें से आपका कितना सही हुआ है आप हमें कमेंट में बताएंगे। बाकी 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को और सॉल्व करना है, इसलिए आप अंत तक बने रहेंगे।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कारक के कितने भेद है, तो ये आठ भेद है, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भरपेट शब्द में उपसर्ग क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उपसर्ग है ना भर, यानी कि बावन का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रतिनिधि शब्द में उपसर्ग क्या है, यानी कि पहले क्या लगा हुआ था, ये प्रति लगा हुआ है, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वंदना शब्द में प्रत्यय क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको वंदना, अना हो जाएगा, इसका डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ममेरा शब्द में प्रत्यय क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एरा, क्या हो जाएगा, प्रत्यय है ना तो एरा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको कवित्री, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा, तो गायक का गायिका हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि 57 का बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देशभक्ति शब्द कौन समास है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको देशभक्ति है ना, देश की भक्ति, तो ये हो जाएगा आपको तत्, तत्, तत्पुरुष, यानी कि ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देशभक्ति शब्द कौन समास है, इसका जो गायक जो है इसका स्त्रीलिंग रूप हो जाएगा आपको गायिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देशभक्ति शब्द कौन समास है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको देशभक्ति तत्पुरुष, अंठावन का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नीलपित कौन समास है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नीलपित, ये हो जाएगा आपको द्वंद्व समास ए, यानी कि 59 का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंच प्रमाण शब्द कौन समास है, जो पांच है ना ये हो जाएगा गिनने वाला द्विगु, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 60 का सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 61 कि बिना पानी शब्द कौन समास है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बिना पानी ए बहुव्रीहि, ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानवता शब्द में कौन संज्ञा है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको सी, यानी कि भाववाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीरा शब्द कौन संज्ञा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको द्रव्यवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय शब्द कौन संज्ञा है, तो भारतीय शब्द जो है ये आपको हो जाएगा आपको भारतीय शब्द इसका हो जाएगा आपको ए, यानी कि जातिवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी चौसठ का है ना, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि व्यक्तिवाचक। भारतीय शब्द कौन संज्ञा है, तो व्यक्तिवाचक, बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सभा शब्द कौन संज्ञा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पैंसठ का बी, यानी कि समूहवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है म का उच्चारण स्थान क्या है, म का उच्चारण स्थान क्या है, छियासठ का आ, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ओष्ठ, प या म या जो भी हो, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, भ है शायद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आ, क का उच्चारण स्थान क्या है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको क, कंठ, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्व का उच्चारण स्थान क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि दंत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्ध अर्थ के आधार पर संज्ञा के कितने भेद है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको 69 का बी, पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन सत्तर का कि जो स्त्री अभिनय करे के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अभिनेत्री। सेवेंटी का हो जाएगा आपको ए, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी वन का शिक्षा ग्रहण करने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? तो शिक्षार्थी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीव्र बुद्धि वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवेंटी टू का ए, यानी कि कुशाग्र बुद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रात को पहरा देने वाले कौन पदबंध है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवेंटी थ्री का ए, यानी कि संज्ञा पदबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काम में लगा हुआ आदमी कौन पदबंध है? फोर्टी से जो सेवेंटी फोर का जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए, यानी कि विशेषण पदबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोसों दूर भगाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो सिक्सटी फाइव इसमें क्या है, कोसों दूर भागना मुहावरे का अर्थ क्या है? हाँ, तो सेवेंटी फाइव का जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए, यानी कि बहुत अलग रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स कि हाथ का मैल होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो तुच्छ होना, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह कौन है जो जो पड़ा रो रहा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा सेवेंटी सेवन का बी इसका करेक्ट आंसर होगा प्रश्नवाचक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वर्ण शब्द का विशेषण क्या है? तो स्वर्णिम होगा, इसका ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दीन शब्द का विशेषण क्या होगा? सेवेंटी नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा दीन शब्द का विशेषण, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि दैनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी कि आत्मा शब्द विशेषण क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि आत्मिक, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। एट्टी वन का आंसर क्या होगा कि उसने कहा था कहानी में किस युद्ध का उल्लेख है? एट्टी वन का जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बी, यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेम के पीर निम्नलिखित में से कौन कहे जाते हैं? तो एट्टी टू का जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए, यानी कि मलिक मोहम्मद जायसी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी के एडिशन निम्नलिखित में से कौन कहे जाते हैं? तो 83 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बालकृष्ण भट्ट, यानी कि ए इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए आप लोग फटाफट शेयर भी कर देंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तार सप्तक के संपादक निम्न में कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि अज्ञेय। 84 का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाद विवाद संवाद के रचनाकार निम्न में से कौन है? तो इसका 85 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए, यानी कि नामवर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा हिंदी साहित्य के किस विद्या के अंतर्गत है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी, यानी कि 86 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि संभाषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87 कि पराधीनता के कारण नारी अपने अस्तित्व की अधिकारिणी नहीं रही, यह उक्ति कहाँ से लिया गया है? तो 87 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अर्धनारीश्वर से, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुलसीदास का मूल नाम क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि राम बोला। 88 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, राम बोला। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन थे? तो इसका 89 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको सी, यानी कि नरहरि दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 90 कि साहित्य लहरी किन की रचना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको साहित्य लहरी सूरदास जी। 90 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उद्गम शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो उत जोड़ गम बराबर उद्गम होगा, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। 91 का करेक्ट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हितैषी शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो 92 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी, यानी कि हित जोड़ ऐसी, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जगदम्बा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो जगत जोड़ अम्बा बराबर जगदम्बा होता है। 93 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 94 का कि अधपका शब्द में उपसर्ग क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 94 का ए, यानी कि अध। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवगुण शब्द में उपसर्ग क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 95 का ए, यानी कि अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोहन पढ़ता है किस काल का उदाहरण है? तो पढ़ता है ता ते ती आया तो ये वर्तमान काल होगा, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रवि ने खाया आ, किस काल का उदाहरण है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको भूतकाल। 97 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि खाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नरेश जाएगा किस काल का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको भविष्यत काल, यानी कि 98 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99 की कबूतर छत पर बैठा है किस कारक का उदाहरण है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अधिकरण। नेक्स्ट और अंतिमा क्वेश्चन है कि बच्चे घर में है किस कारक का उदाहरण है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसका आपके सामने ऑप्शन दिया है कर्ता, कर्म, अधिकरण या संबोधन। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर आप हमें बताएंगे। बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी, इनमें से आप कितना बनाए हैं आप हमें कमेंट में करेंगे। बाकी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आगे का जो आपका एग्जाम है, जो पेपर का एग्जाम होने वाला है, उसका तैयारी आप कीजिए। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।